हेलो गाइस, मैं हूं काजल और आप देख रहे हो kajal ki Pregnancy। कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करती हूं आप लोग बहुत ही अच्छे होंगे और आपकी प्रेगनेंसी भी काफ़ी अच्छी चल रही होगी। तो फ्रेंड्स, प्रेगनेंसी के दौरान सपना आना क्या महत्व देता है? क्या गर्भ में पलने वाला शिशु एक बेटा होगा या फिर एक बेटी होगी? फ्रेंड्स, अगर आपको प्रेगनेंसी के दौरान मैं आपको 10 या 12 सिम्टम्स मतलब सपने के ही ऐसे बताऊंगी जिसको सुन के आपको पता लग जाएगा कि गर्भ में पल रहा शिशु जो है वो एक बेबी बॉय होगा। फ्रेंड, जो ये सपने हमें प्रेगनेंसी के दौरान आते हैं, किसी को केला दिखता है, आम दिखता है, सांप दिखते हैं, शिव दिखता है, सूरज के दर्शन अगर आपको होते हैं तो इन जो ये जो बड़े बुज़ुर्ग होते हैं ये क्या बोलते हैं कि इन लक्षणों से जो है आपके बेबी बॉय होगा या फिर गर्ल होगी। तो अगर आपको भी ये जानने की जिज्ञासा है कि गर्भ में पल रहा शिशु के टाइम पे जब हमारे गर्भ में बेबी बॉय होता है तो कौन से सपने आपको अधिकतर दिखाई देंगे, और साथ में मैं फ्रेंड्स मैं आपको ये भी बताऊंगी कि प्रेगनेंसी के दौरान मुझे कौन से सपने दिखाई देते थे। ठीक है, तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। वीडियो स्टार्ट करने से पहले एक गुजारिश ज़रूर करूंगी कि जिस किसी ने भी अभी तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है, सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर हिट करना। उससे क्या होगा, हर एक नई वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक आएगा और आप मेरे वीडियोस को देख सकते हो। जैसे कि फ्रेंड्स आपको सभी को पता है, जब हम रात को सोते हैं तो हमको जो है ना सपने आने लग जाते हैं और हमारी प्रेगनेंसी के दौरान जो है ना हमें बहुत ज़्यादा सपने आते हैं, कभी बच्चे के सपने आते हैं, कभी किसी चीज़ के आते हैं। तो फ्रेंड्स, अगर आपको सुबह के टाइम पे जो सपने आते हैं वो अधिकतर बोला करते हैं कि वो सच हो जाते हैं। ठीक है, अधिकतर जैसे कि रात को दिखते हैं तो नहीं वो सच होते इतने, मगर जब 4 बजे के बाद आपको कोई भी सपना दिखता है तो वो 80% तक जो है ना वो सच होता है। और ये बात मैंने बिल्कुल अपने ऊपर आजमाई हुई है फ्रेंड्स, जो सुबह के सपने होते हैं ना वो अधिकतर जो है वो सच हो जाते हैं और हमारे घर के बड़े बुजुर्ग भी बोला करते हैं। तो अगर आपके गर्भ में भी बॉय होता है ना फ्रेंड्स, और अगर आपको सुबह के टाइम पे किसी सफ़ेद कबूतर को आपने सपने के अंदर देखा है तो ये लक्षण भी आपको बेबी बॉय को इंडिकेट करता है कि आपके गर्भ में पल रहा शिशु जो है वो एक बेबी बॉय होगा। वहीं पे फ्रेंड्स, अगर आप केले को देखते हो, बहुत सारी महिलाएं मेरी होंगी जिन्होंने सपने में जो है केले को देखा होगा, आम को देखा होगा। तो केला और आम जो है ना फ्रेंड्स वो लड़कों के सपने होते हैं जो हमारे घर के बड़े बुज़ुर्ग बोला करते हैं। ठीक है, आपके घर में भी बड़े बुज़ुर्ग होंगे, उनसे पूछ के देखना अगर आपको केले या आम दिख रहे हैं तो ये जो फल है वो लड़कों का है या फिर लड़की का है, वो बोलेंगे कि लड़कों का फल होता है। ठीक है, इसके बाद यह है, ये बात है कि अगर आपने सपने में शिवलिंग के दर्शन किए हैं, देखिए शिव जो होता है ना, या तो शिव जो शिव भोले की पूजा होती है, या तो वो अच्छे वर के लिए की जाती है या फिर अच्छे संतान के लिए की जाती है, ठीक है। मन चाहे संतान के लिए जो है शिव की पूजा की जाती है। तो अगर आपके सपने में जो है आप जैसे कि शिवलिंग की पूजा कर रहे हैं या फिर आपके घर में से कोई भी आपको जो है जैसे कि आपके हस्बैंड आपको दिख रहे हैं कि शिवलिंग की पूजा कर रहे हैं या फिर या फिर आपकी सासू माँ शिवलिंग की पूजा कर रही है या फिर घर में से कोई भी मेंबर अगर आपको दिख रहा है या फिर आप खुद भी शिवलिंग की पूजा कर रहे हैं या फिर आपको भोले बाबा का मंदिर दिख रहा है फ्रेंड्स, तो ये बहुत बड़ा संकेत होता है कि आपके गर्भ में पल रहा शिशु जो है वो एक बेबी बॉय होगा। इसके बाद फ्रेंड्स मैं आपको बताती हूँ कि सपने के अंदर अगर आप सूर्य देवता को अर्घ देते हुए देखते हो अपने आप को, जैसे कि बहुत सारे लोग सुबह सुबह जल चढ़ाते हैं सूर्य देवता को, कि अगर वही चीज़ जो है आप अपने सपने में देखते हो तो ये भी बहुत ही सटीक लक्षण होता है कि आपके गर्भ में पल रहा शिशु जो है वो एक बेटा होगा। वहीं पे फ्रेंड्स अगर आप अपने सपने में जो है तरबूज देखते हो या फिर आप लौकी देखते हो, मतलब कि घिया देखते हो या फिर अमरूद देखते हो, तो ये जो सपने होते हैं वो लड़की को इंडिकेट करते हैं कि आपके गर्भ में पल रही शिशु जो है वो एक लड़की होगी, क्योंकि लड़की के टाइम पे जो है ना अमरूद, तरबूजा और खरबूजे देखने को ज़्यादा मिलते हैं। मूली हो गई, गाजर हो गई, तो ये लड़की के सपने होते हैं, जैसे कि हमारे घर की ताई, दादी, नानी सब लोग बताया करती हैं, ठीक है। इसके बाद फ्रेंड्स ये है कि जो बहुत ही सटीक लक्षण होता है कि जब हमारे प्रेगनेंसी में उल्टी होती है, अगर उल्टी आपको दिख रही है, जैसे कि आप ही अपने आप को सपना देख रहे हो कि आपको बहुत ज़्यादा जो है वोमिटिंग हो रही है सपने के अंदर, तो ये बहुत ही सटीक लक्षण होता है कि आपके गर्भ में पल रहा शिशु जो है वो एक बेबी बॉय होगा। अब फ्रेंड्स मैं आपको अपने सिम्टम्स बताती हूँ, लक्षण बताती हूँ, सपने बताती हूँ जो मुझे प्रेगनेंसी के दौरान दिखा करते थे और जिसको सुन के सब लोग बोलते थे कि तेरे बेटा होगा। तो फ्रेंड्स प्रेगनेंसी के दौरान बहुत सारी महिलाओं के साथ ऐसा होता है, अगर आपके साथ भी ऐसा होता है तो मुझे ज़रूर बताना कि आपके साथ ऐसा हुआ है या फिर नहीं हुआ है। जैसे कि फ्रेंड्स कई बार क्या होता है ना कि किसी किसी के सपने जो है ना वो उल्टे हो जाते हैं। जैसे अगर लड़की दिख रही है तो लड़का हो जाता है और जब लड़का दिखता है तो लड़की होती है, ठीक है। तो मेरे सपने में ना फ्रेंड्स बहुत महीनों तक जो है ना, मतलब कि एक से लेके तीन महीने तक जो है ना, तीन चार महीने तक मुझे कंटिन्यू लड़कियां दिखी थी। <clears throat> एक बार भी जो है ना लड़की मतलब कि लड़का दिखाई नहीं था। तो मुझे फ्रेंड्स मेरी प्रेगनेंसी के दौरान ना लड़का दिखाई नहीं था, बहुत मतलब कि सातवें आठवें नौवें महीने में दिखा था कि मुझे जो है तो फ्रेंड्स, ये सपने जो होते हैं ना, वो बेबी बॉय के होते हैं कि अगर आपके सपने में अगर आपको बेबी बॉय दिखता है तो बहुत सारी महिलाओं के अगर सपने जो है वो बिल्कुल सीधे रहते हैं, ठीक है। जैसे कि अगर बॉय दिख रहा है तो बॉय ही होगा, अगर गर्ल दिख रही है तो गर्ल होगा। तो फ्रेंड्स, अगर आपको सुबह के टाइम पे बेबी गर्ल होते हुए अगर आपको जन्म देते हुए दिख रही है कि आपने जो है बेबी गर्ल को जन्म दिया है तो आपकी होने वाली संतान जो है वो बेबी गर्ल होगी, ठीक है। वहीं पे अगर आपने सुबह के टाइम पे जो है ना बेबी बॉय को जन्म देते हुए देखा है तो बेबी बॉय होगा, ठीक है। फ्रेंड्स, मैं आपसे थोड़ी सी गुजारिश ये करना चाहती हूँ कि बच्चों के अभी वेकेशन चल रहे हैं तो बच्चे का शोर शराबा आपको देखने को मिल सकता है। मेरा बेटा बहुत नोटी है, ठीक है। इसके बाद फ्रेंड्स, ये लक्षण है कि अगर आपको प्रेगनेंसी के दौरान डरावने सपने दिखते हैं, जैसे कि बहुत बारी क्या होता है कि हम सपनों से जो है ना वो डर जाते हैं, बहुत ज़्यादा भूत वगैरह के सपने हमको दिखाई देते हैं। या फिर कभी ऐसा होता है कि हमें जो है ना जो चीज़ हम रात भर मतलब कि दिन में जो हम चीज़ सोचते हैं ना वही पूरा सेम टू सेम हमको सपने में दिखाई देता है, क्योंकि हम उस चीज़ को ना इतनी डीपली सोचने लग जाते हैं कि हमारी मतलब मन में, तन में और दिमाग में सब चीज़ ना वही चल रही होती है, तो वही चीज़ जो है हमको सपने में भी तुरंत दिखाई देती है। तो अगर आपके साथ भी ऐसा हो रहा है फ्रेंड्स, तो माना जाता है कि आपके गर्भ में पल रहा शिशु जो है वो एक बेबी बॉय होगा। इसके बाद ये है फ्रेंड्स, हम बात कर रहे थे कि डरावने सपने, डरावने सपने अगर आपको प्रेगनेंसी के दौरान दिखते हैं फ्रेंड्स, तो मैं आपसे ये गुजारिश करूँगी कि अपने सिरहाने पे मतलब कि अपने गद्दे के नीचे जो है आप चक्कू रख लीजिए या फिर माचिस रख के सोइए। और प्रेगनेंसी में ना फ्रेंड्स, हमारे यहाँ पे क्या बोला जाता है कि जैसे कि प्रेग्नेंट महिला जो है ना चौराहे वगैरह पे जाती हैं या फिर कहीं और जाती हैं तो क्या होता है कि उनको डर लग जाता है, ठीक है। तो आपको क्या करना है कि राई, राई होती है ना, लाल वाली जो होती है या फिर काली वाली गोल वाली राई होती है ना, जिससे हम छोका भी मारते हैं, तो राई आपको लेनी है और हींग लेनी है, ठीक है। राई और हींग लेनी है और दो लौंग लेनी है। इसको अगर आप अपनी बाजू पे बांध लेते हैं ना फ्रेंड्स, एक पोटली सी बना के, तो इससे आपको गंदे सपने वगैरह नहीं आते हैं। और जब आपकी डिलीवरी हो तो इस चीज़ को आप अपने बच्चे पे भी ज़रूर करिएगा, क्योंकि बहुत बार क्या होता है ना कि बहुत सारे हमारे गेस्ट बाहर से आते हैं और एकदम से हमसे मिल जाते हैं, तो ऐसे बोलते हैं कि बाहर की हवा जो है बच्चे तक ना आए और उसकी माँ तक ना आए, तो इस चीज़ से जो है ना थोड़ी सी सेफ्टी हमारे बड़े बुज़ुर्ग हमारी करते हैं कि जैसे कि रात के टाइम जो है लोबान की धुनी भी आप लोगों ने पता होगा, कंडे की आँच के ऊपर लोबान की धुनी भी घर में दी जाती है, जिससे नज़र भी उतारी जाती है और घर में कुछ चीज़ बाहर के अंदर ना आए, ठीक है। बट मैं आपको बोलना चाहती हूँ कि अगर आपको डरावने सपने दिख रहे हैं तो उठ करके अपने हाथों की उंगलियाँ जो है ना अपने नमक के अंदर दीजिए तो आपको सपने बिल्कुल भी नहीं आएँगे। और तब भी अगर आपको डरावने सपने आते हैं फ्रेंड्स तो अगर आप टॉयलेट में याद करते हो ना उन सपनों को और फ्लैश ऑन कर देती हो कि ये सपने जो मुझे दिखे थे वो फ्लैश में जाए तो ये बहुत ही एक टोकटा सा होता है करने के लिए ताकि आपको डरावने सपने जो है वो ना दिखे, ठीक है? तो अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक, शेयर, कमेंट ज़रूर करना। मिलती हूँ आपको नेक्स्ट वीडियो में। जब तक अपना और अपने बच्चे का ध्यान रखना, सुरक्षित रहना, सेफ़ रहना, इंजॉय करना अपना प्रेगनेंसी को। फ्रेंड्स, एक और बात बोलना चाहती हूँ कि जिस किसी ने भी, मैं लास्ट वार्निंग दे रही हूँ, जिस किसी ने भी मेरे थंबनेल और मेरी वीडियो यूज़ की है अपने चैनल पे, मैं आपको आज आज का टाइम दे रही हूँ, वो सभी लोग जो है हटा दो, नहीं तो मैं स्ट्राइक दे दूँगी और फिर मत बोलना कि ये हमारे साथ क्या हुआ है। क्योंकि मैंने कल एक वीडियोस देखी थी, एक चैनल देखा था जिसके अंदर जो है ना मेरी अस्सी थंबनेल या नब्बे थंबनेल लगाए गए थे और उन चीज़ों ने उसको हटा देना चाहिए। और अच्छा नहीं लगता कि मैं आपको बार बार ऐसे बोलूँ कि मेरे थंबनेल यूज़ मत करो, तो मेरे थंबनेल हटा दो, वही अच्छा होगा, नहीं तो मैं फिर आपको स्ट्राइक दे सकती हूँ। ठीक है, bye bye, take care, love you all guys.